Hey girls, welcome back to my channel. मैं हूं Komal Thind और मैं एक बार फिर से हाजिर हूं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कुछ ऐसे टिप्स जिन टिप को फॉलो करके आपकी dressing sense एकदम से Improve हो जाएगी। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले don't forget to follow all the रीति रिवाज, सब्सक्राइब कर दो, लाइक भी कर दो वीडियो को और शेयर कर दो, क्योंकि मुझे पता है ये वीडियो बहुत अच्छी है और सबके काम आने वाली है। तो अपनी सारी फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कर दो फटाफट से। तो चलो जी स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो। तो आपका dressing sense आपके बॉडी टाइप पे डिपेंड करता है। कोई भी ड्रेस तभी अच्छी लगती है जब वो आपके बॉडी टाइप के हिसाब से सही हो। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपना बॉडी टाइप पता होना चाहिए। हर एक बंदे का बॉडी टाइप अलग-अलग होता है, तो इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि अगर कोई ड्रेस किसी और पे अच्छा लग रहा है तो वो आप पे भी अच्छा लगेगा। हमेशा अपने बॉडी टाइप के हिसाब से ड्रेस पहनो। हो सकता है आप ज़्यादा पतले हो या ज़्यादा मोटे हो या कुछ भी हो सकता है, तो अपनी बॉडी टाइप के हिसाब से ड्रेस पहनोगे तो वो हमेशा आप पे सूट ही करेगी। और अगर आप चाहते हो कि मैं एक बॉडी टाइप के ऊपर अलग से वीडियो बनाऊं तो नीचे कमेंट कर देना। तो नेक्स्ट जो पॉइंट है वो हम सब गर्ल्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो आपकी जो ओवरऑल लुक है वो आपकी ब्रा कैसी आप पहनते हो उस पर भी डिपेंड करती है। इसलिए हमेशा आपकी ड्रेस के हिसाब से सही ब्रा पहनना बहुत ज़रूरी है। हमेशा अपने साइज़ के अकॉर्डिंग और अपनी फ़िटिंग के अकॉर्डिंग और अपनी ड्रेस के अकॉर्डिंग ब्रा पहनो। लूज़ ब्रा या ज़्यादा टाइट ब्रास जो होती हैं वो आपकी पूरी फिगर को ख़राब कर सकती हैं। तो इसलिए हमेशा according to your body type and according to your dress आपको अपनी ब्रा वेयर करनी है। हर ड्रेस के लिए आजकल मार्केट में different types of bras available हैं, तो आप उस हिसाब से कोई अपने लिए ब्रास चूज़ कर सकते हो। जब आप टी शर्ट्स पहनते हो तो उसके साथ आपको हमेशा विदाउट सीम जो ब्रा होती हैं वो पहननी चाहिए। वो दिखती नहीं है, वरना जो दूसरी ब्रास होती हैं वो पूरी शेप उनकी दिखाई देती है जब आप अपनी टी शर्ट के साथ उन्हें पहनते हो। तो इस बात का हमेशा ध्यान रखो। इसी के साथ जब आप वाइट कलर के कपड़े पहनते हो तो उसके साथ हमेशा बेज कलर के अंडरगारमेंट्स वेयर करो, क्योंकि जब आप वाइट कलर के कपड़े पहनते हो तो उनमें से जो भी आप नीचे पहनोगे वो साफ-साफ शो होता है। चाहे आपने वाइट ही क्यों ना पहनना हो फिर भी वो शो होगा। इसलिए हमेशा बेज कलर का पहनोगे तो अच्छा रहेगा। जब भी आप कोई भी ड्रेस पहनते हो या अपने लिए चूज़ करते हो, शॉपिंग करते हो, तो हमेशा ये ध्यान रखो कि उसके कलर्स कैसे हैं। कुछ कलर्स हैं जो आपको डल दिखा सकते हैं और कुछ कलर्स ऐसे भी हैं जो आपको बहुत अट्रैक्टिव दिखा सकते हैं। तो हमेशा अपनी skin tone, I mean to say हमेशा अपनी अंडर टोन जो होती है, not skin tone, under tone जो होती है उसके हिसाब से कपड़े जो हैं वो कलर जो है वो चूज़ करो। अगर आपकी जो अंडर टोन है वो वार्म है, वार्म अंडर टोन उनकी होती है जिनकी जो नब्ज़ की जो नब्ज़ होती है आपकी बाजू पे आप देखोगे नर्व्स जो है आपकी, वो अगर ग्रीन कलर की है तो इसका मतलब है कि आपकी जो अंडरटोन है वो वार्म है। तो आप वार्म अंडरटोन के लिए वार्म कलर्स पहनो, जैसे रेड, ऑरेंज, ऐसे कलर्स जो हैं वो पहन सकते हो। तो अगर आपकी अंडरटोन जो है वो कूल है, मतलब जैसे आपकी जो रिस्ट पे जो वेन्स हैं वो ब्लू कलर की हैं या वेल वॉयलेट कलर की हैं, तो आपकी जो अंडरटोन है वो कूल है। तो इसके लिए आपको कूल कलर्स पहनने चाहिए, वो आप पे ज़्यादा सूट करेंगे। जैसे स्काई ब्लू हो गया या ब्लू कलर, वॉयलेट्स, ऐसे कलर जो हैं, ग्रीन भी अच्छा लगेगा, तो ऐसे कलर्स आप पहन सकते हो। इसी के साथ आपके ड्रेस में तीन से ज़्यादा कलर्स नहीं होने चाहिए। जितने ज़्यादा कलर्स आपके आउटफिट में होंगे उतना ही वो मैसी दिखेगा। इसलिए ट्राई करो कि आपके आउटफिट में कम कलर्स हों। जितने कम कलर्स होंगे उतना ही अट्रैक्टिव लुक आएगा। तो क्लासी लगने के लिए याद रखो कि कलर्स जितने कम हो उतना बढ़िया है। राइट एसेसरीज़ भी आपकी dressing sense का एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, इसलिए हमेशा ड्रेस और ओकेशन के हिसाब से अपनी एसेसरीज़ को चूज़ करो। आपका बैग एंड फुटवेयर भी आपकी ड्रेस के हिसाब से होने चाहिए। डेली वेयर पंजाबी सूट्स के साथ स्मॉल स्टडी इयरिंग्स पहनो और साथ में पंजाबी जुत्ती वेयर करो एंड स्लिंग बैग्स जो हैं वो आपकी लुक को कंप्लीट करेंगे। पंजाबी सूट जो डेली वेयर वाले होते हैं उनके साथ में बड़े बड़े इयरिंग अच्छे नहीं लगते और ना ही HEELS अच्छी लगती हैं और बैग भी बड़े वाले अच्छे नहीं लगेंगे, इसलिए एक सिंपल स्लीक सी लुक जो है वो अच्छी लगेगी। इसी तरह जीन्स के साथ भी आप स्मॉल स्टड यूज़ कर सकते हो और फुटवेयर में आप उनके साथ स्नीकर्स या शूज़ पहन पहन सकते हो। I just mean to say कि जो भी पहनो वो आपकी ओकेशन के हिसाब से पहनना चाहिए आपको। कौन सी जगह पे आप जा रहे हो, कौन सी ड्रेस पहनी हुई है, उस हिसाब से होना चाहिए सब कुछ। अगर dressing sense Improve करनी है एंड अट्रैक्टिव दिखना है तो पोनी टेल के अलावा तीन चार और हेयर स्टाइल भी सीख लो। अगर आप वीक में दो या तीन डिफरेंट हेयर स्टाइल्स करते हो तो सब आपको एज अ फैशन आइकॉन देखने लगेंगे। ट्रस्ट मी, ये मैंने ट्राई किया हुआ है। आपकी पूरी लुक जो है वो आपके हेयर स्टाइल पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है। और अगर आपके बाल स्ट्रेट हैं, मतलब आपने स्ट्रेटनिंग करवाई हुई है, तो तो आप बहुत ही अट्रैक्टिव लगने वाले हो। हेयर स्टाइल करने की भी फिर ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपकी जो स्ट्रेट हेयर्स हैं वो आपको बहुत ही एक अट्रैक्टिव लुक देंगे। स्ट्रेट हेयर्स हर एक पे अच्छे लगते हैं, तो हर ओकेशन पे भी अच्छे लगते हैं एक्चुअली। तो अगर आपके बाल स्ट्रेट हैं तो तो क्या ही कहने। और अगर आप स्ट्रेटनिंग नहीं करवाना चाहते, I know उससे डैमेज भी हो सकते हैं आपके बाल, तो आप मंथ में आपके बालों को कट ज़रूर दो, मतलब हेयर कट ज़रूर दो बालों को, क्योंकि हेयर कट देने से भी आपके बाल बहुत हेल्दी लगते हैं देखने में भी, और हाँ हेल्दी रहते भी हैं, क्योंकि स्प्लिट एंड्स जो हैं वो रिमूव हो जाते हैं। तो इस बात का भी ध्यान रखो। तो लास्टली थोड़ा सा मेकअप भी आपकी dressing sense में चार चांद लगा सकता है। ज़्यादा नहीं बोल रही हूँ, बस सॉफ्ट सी लिप कलर एंड थोड़ा सा मस्कारा अगर आप लगाते हो तो आप इंस्टेंटली ब्यूटीफुल लगोगे। और हाँ, अपनी जो नील पेंट नील पेंट है वो अगर आपने लगानी है तो अच्छे से लगाओ। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपकी नेल्स पे थोड़ी सी नील पेंट लगी है, थोड़ी सी नहीं लगी, वो बहुत गंदा लगता है। इसलिए अगर लगानी है तो लगाओ, अगर नहीं लगानी तो आपके साफ़ सुथरे नेल्स होने चाहिए। ओके गाइस, तो ये थे सारे टिप्स आपकी, नॉट सारे, कुछ टिप्स आपकी dressing sense Improve करने के लिए। बाकी कुछ और भी हैं जो मैं अगली वीडियो में लेके आऊँगी, तो स्टे ट्यून विद मी। और ऐसी और बहुत अच्छी अच्छी बातें जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक आपने कर दिया है, मुझे पता है। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।